वहीं अलवर वाली का प्रखण के अंदर प्रियंका गांधी ने पेडिता के परिवार से बात की है प्रियंका ने हर तरह के मदद का शुवासन दिया है धटना को मताया परदार्श से बाहर मुक्यमंत्री कहलोद को पीडिता के इलाज परिवार का खयाल रखने का आग्रह किया है साथी आरुपियों के खिलाफ त्वरित कारवाई का भी आग्रह किया गया है कोंग्रेस राष्ट्रिय सचीव धीरज गुर्जर ने ये जानकारी दी ट्विट करके धीरज गुर्जर ने ये जानकारी दी प्रियंका गांधी पर सवाल खड़े किये जा रहे है तो वीजेबी के तरब से कि जिस वक्त ये घटना घटी प्रियंका गांधी राजिस्सान में ती लेकिन उन्होंने इस घटना पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी अमारे साथ बात करने के लिए कॉंग्रेस नीता दिरज गुर्जर जो गया है दिरज जी आपने जो ट्वीट किया है ये ट्वीट क्या मुम्किन नहीं था कि प्रियंका गांधी के तरफ से किया जाता प्रियंका गांधी जी कभी भी प्रिडिटों के मामले में राजिती नहीं करती है और राजस्तान सरकार का आपने अलवर पुलिस का भी अधिक्र वजन सुना होगा तद्काल परवाव से एस्पताल पहुचाया गया उसके पिता को परिवार को साथ रखा गया सरकार ने दोश्यों का पक्स नहीं दिया जिसना उत्तर पर्देश की बार के अंता पार्टी के नेता जो आवरोफ लगाते हैं इन्हें एक बार नजन्दर मोदी सभी पूछना चाहिए न कि लेड़ साल तक किसानों से मुलाकात क्यों नहीं करी मैं कहरा हूं जो हुआ दुर्वाग्यपून है और ततकाल वरवाव से प्रियंका गांधी जी ने पुजिता की पिता से बात करी वो अस्पताल में थे उनको विश्वास दिलाया कि आप चिंता मत करो मैं आप मेरे मुबाइल नंबर सिदे आपको दे रही हूँ मेरे कारले के नंबर दे रही हूँ कोई भी समझता है आपको इलाज में परिवार की विवस्ता करने के अंदर आपको साइटा के अंदर अपराजियों के मामले में भैको लेकर सुरक्षा चाहिए कुछ भी चाहिए तकाल आप उनसे बात करें मदद करेंगी मुख्यमंत्र जी से उन्होंने बात करी मुख्यमंत्र जी से घटना की पूरी जानकारी ली आगरे किया परिवार का पूरा खयाल रखा जाए सरकार प्रिजित के साथ खड़ी रहे इससे ज्यादा और क्या कर सकते हैं सर सवाल बीजेपी के तरफ से ये भी उठाये जा रहे कि जब यूपी आ बाकि बीजेपी श्यासित्त राज़ों में इस तरीके कि घटना होती है तो प्रिवाइंका गंदी वैक्टी का तोर पर मिलने जाती है जिस वक्त ये घटना राजिसान में हुई प्रियंका गांधी राजिसान में ही थी वो अगर चाहती तो मिलकर यहां से जा सकती थी ऐसा नहीं हुआ दूसरा उत्तर प्रदेश की घटना के मामले में क्या होता है प्रियंका गांधी जी के दो साल पुरह को आज ही फोटो बता कि आपने मकसद के लिए कुछ भी जूट बोल सकते हैं दिरत जी क्योंकि आपने ट्विट के आए सर ये जानकारी दे पाएंगे प्रियंका गांधीजी ने किस वक्त बात की किन से बात की और क्या कुछ बात की पीडिता के पिता से बात करी संद्र में आपको बता देता हूं प्रियंका गांधीजी ने को पूरी बात करी उन्हें का कि आपको जो भी साहिता चाहिए कोई भी तकलिव आ रही हो आपका हिलाज के पिता ने पूर संतुष्टी बताई कि मैं मेरी बेटे के हिलाज की विए संतुष्ट हूँ सरकार के साहिता संतुष्ट हूँ मुझे कोई डरा दमका नहीं रहा है मेरी हर तरह से अच्छा ख्याल रखा जा रहा है और उसके बाद अपने सकीवों के नंबर उनना दिया है कि इनसे कोई भी समस्तुष्ट पड़ जाए फोल करके तुरन संपरक करना दिरे जी बहुत शुक्री हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी देने के लिए कि कि सरीके से कॉंग्रिस ना सिर्फ पीडिता के साथ खड़िया बलके प्रियंका गांधी ने पीडिता के पिता से बात की और उनको हर संभव मदद का भरूसा दिया है आश्वासन दिया है शुक्री हमारे साथ जोड़ने के बली समारे सियों की गोरव भी जोड़गें गोरव क्या आपको लगता है कि राजिस्तान के अंदर जो घट रहा है उसी वर्तमान में देश की सियासत पर असर पड़ रहा है जो अलवर की घटना जो संग्यान में आई है और कल संभीत पात्रा की जो प्रियस्तान के दोरे पर ती रड़संबो ती शेर देख रही थी तब उन्हें गटना याद नहीं आती है और जब दिल्ली के लिए रवाना होती है तो घटना बड़ को ही चाता है और मुख्या मंदी से बात करने के और पीडिता को हरसंबो साहता देने की बात आती है तो यहां हम कह सकते हैं कि यह जो सारी कावायद है यह इसलिए की जा रही है कि यूपी और पंजाज चिड़ावनी गटना का प्रवाव नहीं देखने हैं तुम अले जी गुर्व शुक्रिया तमाम जैनकरिया मारे साथ साजा करने के लिए लेकिन यह सवाल बाकाइदा हमने दीरज गुर्जर से पूचा तो उन्होंने कहा कि जब सरकार पूरे तरीके से पिडिता के परिवार के साथ खड़ी है तो फिर प्रियंका गांदी नहीं आती से बहुत ज्यादा फरक नहीं पड़ता क्योंकि सरकार अपना काम करी और सरकार कॉंग्रिस की है